हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब? आई होप अच्छे होंगे। फ्रेंड बता दूं, खास करके उन लोगों के लिए जो कुवैत में काम करने के लिए आए हैं और जो कुवैत में छोटा-छोटा बिजनेस चलाते हैं, जैसे कोई गैरेज चलाता है, कोई होटल चलाता है, खास करके उन लोगों के लिए बताना चाहूँगा। जो आपका जो बिल बनता है, जैसे बिजली का बिल हो गया, पानी का बिल हो गया, और जो कुवैत में काम करने के लिए आते हैं वो लोग ये सोचते हैं चलिए मोबाइल ईएमआई पे ले ले, ले लेते, फ़ायदा हो जाएगा, थोड़ा थोड़ा करके दे देंगे। तो उन लोगों के लिए बताना चाहूँगा, तो आप बिल पूरा जब तक पे नहीं करेंगे तो आप, आप कुवैत से जा नहीं सकते, आपको एयरपोर्ट में रोक लिया जाएगा। आइए विस्तार से देखते हैं, वीडियो को स्किप ना करें, चलिए वीडियो की ओर।
लेबर वर्कर्स के लिए जो एयरपोर्ट से निकलने नहीं देगी, चाहे कितने ही सालों के बाद जाए, चाहे कितने ही महीनों के बाद सफ़र अपने मुल्क में उनके देश में घूमने जाते हैं तो नहीं जा सकेंगे। वजह क्या रहेगी जिसमें कि कुवैत एयरपोर्ट पर सबसे पहले तो अगर किसी का लोन चल रहा है, किसी का पानी का या जैसे कि वाटर और इलेक्ट्रिसिटी बिजली का बिल बाकी है, तो ऐसे लोग भी सफ़र नहीं कर सकेंगे, कुवैत एयरपोर्ट पर रोक लिया जाएगा। कैसे? सबसे पहले तो कुवैत के अंदर जो लोग रहते हैं, किसी ने लोन लिया है समझ लो, किसी ने मोबाइल फ़ोन लिया है, किसी ने किस चीज़ पर अगर लोन लिया है, अगर किस्तें टाइम से नहीं चुक रही है और मुकदमा दर्ज कर दिया जैसे कि बैंक ने, उसके बाद में वो सफ़र नहीं कर सकता क्योंकि वो एक कानून के उल्लंघन के खिलाफ है। अगर किस्तें जमा नहीं कर रहा है टाइम से, वो लोग कुवैत एयरपोर्ट से नहीं निकल सकेंगे। जिन लोगों का कोई भी किसी भी टाइप का कारखाना है या फिर कोई गैराज है, कोई दुकान है किसी भी टाइप का, और उनका इलेक्ट्रिसिटी वाटर का ये जो बिल है वो बाकी है, जमा नहीं करवाया है, बिल्कुल साफ रहना चाहिए मामला, इसमें एक भी बिल बाकी नहीं रहना चाहिए तो ही सफ़र कर सकेंगे कुवैत से, बाकी एयरपोर्ट पर रोक लिए जाएंगे। कुवैत के अंदर जब एकामा ख़त्म हो जाता है रेसिडेंसी परमिट, तो उसके बाद में चार केडी डेली का चार्ज किया जाता है, चार केडी हर रोज़ चढ़ता रहता है। पहले यह दो केडी ही लगता था। कुवैत के अंदर क्वालिफिकेशन को देखते हुए जब से कुवैत के अंदर ये लिंक करना शुरू किया तब से बीस हज़ार एकामे कैंसिल हो गए हैं, क्योंकि कोई फर्जी डिग्री हो सकती है, कुछ भी ऐसे मामले मामले हो सकते हैं जिसको लेकर किसी के भी खिलाफ कोई भी किसी भी टाइप का अगर मामला दर्ज है कहीं भी पुलिस स्टेशन के अंदर, तो वो लोग भी सफ़र नहीं कर सकेंगे, एयरपोर्ट से नहीं निकल सकेंगे। तो इस बात का ख्याल रखें। कोई ग्राम में चढ़े हुए हैं किसी चीज़ को लेकर तो वो भी सफ़र नहीं कर सकेंगे कुवैत एयरपोर्ट से, इस बात का ख्याल रखें। कुवैत के अंदर पिछले तीन महीनों में नौ हज़ार बाहर के लोगों को डिपोर्ट किया है, पकड़ा कई सारे लोगों को है, लेकिन सिर्फ जो डिपोर्ट किए गए हैं उनकी गिनती बताई है नौ हज़ार। इसमें चार हज़ार लेडीज़ है, औरतों को डिपोर्ट किया गया बाहर की विदेशी। सबसे ज़्यादा इंडियन थी, क्योंकि कुवैत के अंदर इंडिया के लेबर वर्कर्स कम है तो सबसे ज़्यादा वही पकड़े जाएंगे और उन्हीं को डिपोर्ट किया जाएगा इसमें। बाकी इसके बाद में जो नंबर आता है, इसके बाद में फिलिपिनो है, फिर श्रीलंकाई, फिर मिस्र के लोगों को डिपोर्ट किया गया है ऐसे। बाकी सबसे ज़्यादा इंडिया की थी और चार हज़ार लेडीज़ और बाकी के सभी जेंट्स थे। कुवैत में ग्रेन के अंदर निरीक्षण अभियान चलाया गया, जहां पे वहां पे भी दुकानों पर काम करने वाले गैरेज, ऑटो पार्ट्स की दुकानें, कार से रिलेटेड काम करने वाली दुकानें, इस टाइप की दुकानों पर सत्ताईस लोगों को पकड़ा गया रेसिडेंसी एकामा कानून का उल्लंघन करने के मामले में।
कुवैत में जो तीन लाख लोगों के ड्राइविंग लाइसेंस कैंसिल करने हैं, अब मामला अटका हुआ है, क्योंकि बाद में फिर कई एमपीज ने बयान दिया था कि ऐसा करने से ट्रैफिक सोल्व नहीं होगा, ट्रैफिक कम नहीं होगा, तो ऐसा कोई भी कानून ना बनाए। तो जिसको लेकर अब तीन लाख लोगों का ड्राइविंग लाइसेंस का कोई भी फाइनल फैसला नहीं आया, यानी कि अभी भी मामला अटका हुआ है, कोई भी ड्राइविंग लाइसेंस कैंसिल अभी तक नहीं किया है, कोई फाइनल ऐलान होने के बाद ही होगा। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि कुवैत के आने वाली ज़रूरी इंपॉर्टेंट खबरें मिस ना हो।
तो फ्रेंड आशा करता हूँ वीडियो को पूरा देखे होंगे। तो आपका क्या विचार है आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करें। चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलेंगे नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।